इसेशन में हम देखेंगे 14 और 15 जूलाइ 2019 के करेंट अफेर्स के ऊपर बेस करके क्या क्या important questions एक्जाम के लिए बन सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इंडिया का जो पहला Dolphin Research Center है वो कौन से उनिवर्सिटी में शुरू होने जा रहा है तो इसका जो correct answer है वो हो जाएगा option C पतना उनिवर्सिटी approval के 8 साल बाद मतलब जो approval मिला था उसके बाद 8 साल बीच चुके है अभी जाके यह Dolphin Research Center का का काम स्टार्ट हो रहा है पतना उनिवर्सिटी में जो की बिहार में है इन 2013 प्लाणिंग कमिशन ने क्या किया था 2013 में रूपीज 28.06 क्रोड सैंक्शन किया था इस प्रोजेक के लिए नेक्स यह 2014 में स्टेट गवर्नमेंट ने भी 18.16 क्रोड इंफर्स्रुक्टर देवलोप्मेंट के लिए इसका सैंक्शन किया था जो प्रोजेक्ट अभी जाके स्टार्ट हो रहा है The second question is which day has been observed as Malala Day कौन सा दिन Malala Day के रूप में मनाया जाता है तो इसका जो correct answer है that is option D 12th July Malala Yusuf Jai जो की एक 16 साल की पाकिस्तानी लड़की है उन्होंने क्या किया था on 2013 12th July United Nation में जो education में जो gender equality है इसको लेके एक speech दिया था जिस speech को बहुत सारा standing ovation मिला था पूरी दुनिया से भी उनको बहुत appreciate किया गया था इसके लिए तो इसके लिए United Nation ने क्या किया है July 12th जो की Malala Yusuf Jai का बड़े भी है जिस दिन उस दिन को Malala Day के रूप में denote किया है The third question is 19th Commonwealth Foreign Affairs Minister meeting was held in which city जो 19th Commonwealth Foreign Affairs Minister meeting है यह कौन से सायर में होने वाला है तो इसका जो correct answer है that is option है London हमारे जो external affairs minister है जैसे एंकर वो यह 19th Commonwealth Foreign Affairs Minister meeting जो की London में होने वाला है वो attend करेंगे वहाँ पे जाके वो Britain के British के जो external affairs minister है Jeremy Hunt उनसे मिलेंगे और भी सारे देशों का जो foreign affairs minister है उनसे मिलेंगे यह meeting कहाँ पे होने वाला है यह meeting होने वाला है Commonwealth का जो headquarter है Marlboro House बहाँ पे होने वाला है बहुत सारे देश का जो external affairs minister है वो बहाँ पे आने वाले है The fourth question is Which thermal power plant will officially be shut down and turned into a solar park कौन सा thermal power plant को officially shut down किया जाड़ा है और एक solar park में convert करने का फैसला लिया गया है तो इसका जो correct answer है वो हो जाएगा option D, राजघर thermal power station दिल्ली cabinet ने यह decide किया है कि राजघर thermal power plant जो है उसको officially shut down किया जाएगा और एक solar park में convert किया जाएगा जो deputy chief minister है मनिश सिसो दिया उन्होंने बोला है कि एक 5000 kilowatt का solar power plant यहाँ पे किया जाएगा इसको convert किया जाएगा जहाँ पे 5000 kilowatt solar power generate होगा और यह plant का जो area है वो कितना है 45 एकर The fifth question is शोवेंद्रोनात कुंडू शोमेंद्रोनात कुंडू who passed away recently was associated with sports शोमेंद्रोनात कुंडू जिनका अभी-अभी देहांत हो गया है वो कौन से sports के साथ associated थे तो इसका जो correct answer है that is option B cricket Bengal और रिरेलोस का जो former leg spinner थे शोमेंद्रोनात कुंडू उनका देहांत हो गया है He was 77 years old शोमेंद्रोनात कुंडू जो की 30 first class match खेल चुके थे between 1958-59 to 1968-69 10 साल के अंदर उन्होंने 30 first class match खेल के 127 wickets लिये थे This included 13 5 wicket halls including his personal base top 8 for 104 उनका जो ये 127 wicket है उन्होंने 13 बार 5 wicket लिया है जो जिसमें उनका career का best performance भी सामिल है जो की है 8 wicket उन्होंने लिया था 104 रन देखे He also took 10 wickets in a match thrice तीन बार उन्होंने एक match में 10 wicket लिये है कुंडू was conferred the CAB कार्तिक बोस lifetime achievement award in 2013-14 2013-14 season में सुमेंद्रोनाथ कुंडू को CAB की तरब से कार्तिक बोस lifetime achievement award दिया गया था The sixth question is Who is the only Indian in Forbes highest paid celebrities 2019 list Forbes का जो highest paid celebrities है 2019 का जो list है उसमें कौन है अकेले इंडियन कौन है तो इसका जो correct answer है वो हो जाएगा Option D Akshay Kumar Akshay Kumar has become the only Indian to feature in Forbes list of world's highest paid celebrities of 2019 The actor ranked 33rd on the coveted list जो list है उसमें उनका rank हुआ है 33rd यह जो list में और कोई इंडियन नहीं है अकेले हैं This magazine calls Akshay Bollywood's top earning star यह magazine की तरफ से Akshay Kumar को बोला जारा है कि Bollywood का top earning star है वो वो इतना earning of at least 5 to 10 million US dollar per film पर film के बीचे वो 5 to 10 million US dollar जो की इंडियन रुपीज में 35 to 70 crore रुपीज The next question is which company will launch co-branded credit card in partnership with Axis Bank and Mastercard कॉन से company ने co-branded credit card launch करने का decision लिया है in partnership with Axis Bank and Mastercard तो इसका जो correct answer है that is option C Flipcard Flipcard क्या करने जारा है Flipcard पहला co-branded credit card launch करने जारा है जो की एक partnership है Axis Bank और Mastercard के साथ This is first co-branded card for the e-retailer Flipcard had earlier partnered with Axis Bank in 2016 for the launch of the Axis Bank buzz credit card 2016 में Flipcard ने Axis Bank buzz credit card launch किया था जो की Flipcard purchases में 5% discount मिलता था अगर आप उस card से purchase करते थे अभी Flipcard क्या कर रहा है Axis Bank के साथ Mastercard से भी combine कर रहा है partnership में to launch his first co-branded credit card The eighth question is which company has launched India's first ethanol based motorcycle कौन से company ने इंडिया का first ethanol based motorcycle है वो launch किया है तो इसका जो correct answer है वो हो जाएगा TVS Motor TVS Motor Company इंडिया का जो first ethanol based motorcycle है वो launch कर चुके है with the government's initiative to opt for green and sustainable future mobility solution government का जो initiative था green and sustainable future mobility solution उसके चलते हुए यह ethanol based motorcycle launch किया गया है यह जो occasion था वहाँ पे जो हमारे road transport and highways minister है Film division ने कौन सा documentary film club Mumbai में launch करने वाले है तो इसका जो answer है that is option D Shittij Film divisions launch Shittij a documentary film club in Mumbai an acclaimed documentary film Secret Life of Frog by Ajay and Vijayabedi screened as the inaugural film Film division ने Shittij नाम के एक documentary film club Mumbai में launch किया है जिनका पहला जो film है inaugural film है वो क्या है जो एक documentary film है Secret Life of Frogs by Ajay and Vijayabedi the public screening will begin at 5.30 p.m. on the 2nd and 4th Friday of every month public screening कब होगा every month 5.30 p.m. on the 2nd and 4th Friday the screenings will be held at films division complex और screening कहां पे होगा films division complex में the last question is where will the 2019 Himalayan states conclave held जो Himalayan state conclave है वो कहां पे होने जाड़ा है तो इसका जो correct answer है that is option B Musaori a conclave to deliberate on the problems faced by Himalayan states will be held in the Queen of Hills on July 28 July 28 में एक जो Himalayan state conclave है वो कहां होने जाड़ा है कहां पे होने जाड़ा है ये Musaori में होने वाला है जो की उत्तराखंड में है it will be attended by the chief ministers of all Himalayan states besides administrators and experts administrator और experts को छोड़के जो सारे Himalayan states के chief minister है वो सब इस conclave को attend करने वाले है states to attend the conclave include Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Sikkim, Assam, Harunachal Pradesh, Meghalai, Nagaland, Tripura, Mijoram and Manipur आज का जो current affairs का session है वो यहीं पे खतम होता है उम्मीद है ये session आपके exam के लिए helpful रहेगा अगर आपको ये session आपके exam के लिए helpful लगे तो इस video को एक like कर देना और आपने दोस्तों में share जरूर करना और अगर आप हमारे channel में नए हैं तो channel को subscribe जरूर कर लेना तो फिर मिलेंगे एक नए current affairs के session के साथ तब तक के लिए thank you and have a good day